देखो बच्चों, यहाँ पे मैं आपको पढ़ाऊँगा स्प्रिंग के कॉम्बिनेशंस। यहाँ पे सबसे पहले पढ़ना है series combination of two springs. दो स्प्रिंग को हम एक दूसरे के साथ series में ज्वाइन करेंगे। यहाँ पे आपको दिख रहा है ये फर्स्ट स्प्रिंग है जिसका स्प्रिंग कांस्टेंट K1 है, जिसका स्प्रिंग कांस्टेंट K1 है, आप देख सकते हो बच्चों। चलो यहाँ पे एक दो स्प्रिंग है, दो, आ, ये जो स्प्रिंग है फर्स्ट उसका स्प्रिंग कांस्टेंट K1 है, दूसरी जो स्प्रिंग है उसका स्प्रिंग कांस्टेंट K2 है। हमने दो स्प्रिंग K1 और K2 दो अलग अलग कांस्टेंट वाली स्प्रिंग हमने एक के नीचे दूसरी इस तरह से series में हमने ज्वाइन की है। अब उसके नीचे एक ऑब्जेक्ट हैंग किया हुआ है। ये जो ऑब्जेक्ट है जिसका मास m है और उसका वेट फोर्स नीचे की डायरेक्शन में mg लगेगा। तो बच्चों होगा क्या, ये दोनों जो स्प्रिंग है उसका अभी हमें मास निगलेक्ट करना है। हम ऐसा एज्यूम कर लेंगे इसका बहुत ही कम मास है। तो हम यहाँ पे पहली स्प्रिंग का कांस्टेंट क्या है, K1, और ये जो स्प्रिंग है नीचे ऑब्जेक्ट हैंग किया इसलिए ये स्प्रिंग की लेंथ बढ़ेगी और वो लेंथ जो बढ़ेगी वो होगी Y1। फिर दूसरी स्प्रिंग जो है, दूसरी स्प्रिंग उस, उसके नीचे भी ये mg hang किया हुआ है तो इसकी लेंथ भी बढ़ेगी और इसकी जो लेंथ बढ़ेगी उसको मैं बोलूंगा Y2। तो बच्चों एक चीज याद रखना, यहाँ पे फर्स्ट स्प्रिंग जिसका कांस्टेंट K1 है, दूसरी स्प्रिंग जिसका कांस्टेंट K2 है, दोनों स्प्रिंग को एक के नीचे दूसरा लाइन में series में लगा दिया और नीचे m मास वाला एक ऑब्जेक्ट हैंग कर दिया है। देखो m मास वाला ऑब्जेक्ट हैंग कर दिया है। अब ये ऑब्जेक्ट जो है उस पे नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स mg लगेगा, ये mg, और ये फोर्स mg नीचे लगेगा, इसलिए ये स्प्रिंग की हाइट, ऊपर वाली स्प्रिंग की हाइट y1 बढ़ेगी, नीचे वाली स्प्रिंग की हाइट y2 बढ़ेगी, दोनों की हाइट कुछ अलग-अलग बढ़ेगी। ये मान लो सॉफ्ट स्प्रिंग है, ज्यादा हाइट बढ़ेगी, ये थोड़ी हार्ड है, इसकी कम हाइट बढ़ेगी। तो होगा क्या, दोनों की लेंथ कुछ ना कुछ बढ़ेगी, इसकी y1 इसकी y2। तो बच्चों आपको मालूम है ये दोनों ही स्प्रिंग एक दूसरे के साथ हैंग कर दिए, लेकिन बच्चों आपने यहाँ पे देखा दोनों स्प्रिंग के साथ यहाँ पे एक ही ऑब्जेक्ट हैंग किया हुआ है।
तो इस पे लगने वाला रिस्टोरिंग फोर्स और नीचे वाली स्प्रिंग पे लगने वाला रिस्टोरिंग फोर्स, दोनों फोर्स सेम होंगे। तो यहाँ पे ये जो फिगर दिखाई है मैंने, ये फिगर में दोनों स्प्रिंग पे लगने वाले रिस्टोरिंग फोर्स सेम हो गए। तो मैं फोर्स के लिए F1 F2 नहीं लिखूँगा। हाँ, इसके, इसका कांस्टेंट K1 है, इसकी लेंथ की इंक्रीज Y1, इसका कांस्टेंट K2, इसकी लेंथ की इंक्रीज Y2, तो K1 Y1 K2 Y2 होंगे, लेकिन F1 F2 नहीं होंगे, क्योंकि दोनों स्प्रिंग के साथ यहाँ एक ही ऑब्जेक्ट ज्वाइन किया हुआ है, तो ये दोनों स्प्रिंग पे सेम रिस्टोरिंग फोर्स लगेगा और वो होगा F। तो रिस्टोरिंग फोर्स का इक्वेशन आपको मालूम है, रिस्टोरिंग फोर्स स्प्रिंग पे लगने वाला रिस्टोरिंग फोर्स, क्योंकि स्प्रिंग नीचे, ये ऑब्जेक्ट की वजह से स्प्रिंग नीचे खींच रहे, रहे हो आप, तो ये स्प्रिंग को नीचे अगर खींच रहे हो, ये ऑब्जेक्ट जो है स्प्रिंग को नीचे खींच रहा है, तो स्प्रिंग की लेंथ बढ़ रही है, लेकिन स्प्रिंग अपने अंदर फिर से मीन्स कंप्रेस होने की ट्राई करेगी। तो स्प्रिंग को अगर आप खींचोगे तो स्प्रिंग कंप्रेस होने की ट्राई करेगी, जिसको बोलेंगे रिस्टोरिंग फोर्स। तो ये दोनों स्प्रिंग पे नीचे ये ऑब्जेक्ट नीचे क्या करेगा, ये ऑब्जेक्ट ग्रेविटेशनल फोर्स से ये दोनों को, दोनों स्प्रिंग को खींचेगा। दोनों स्प्रिंग को खींचेगा तो ये स्प्रिंग कंप्रेस होने की ट्राई करेगी, वो होगा स्प्रिंग का अंदर का रिस्टोरिंग फोर्स। तो ऊपर वाली स्प्रिंग का restoring force F equals to minus K one Y one, और दूसरी स्प्रिंग जो है उसका restoring force F equals to minus K two Y two. दोनों का रिस्टोरिंग फोर्स सेम है क्योंकि दोनों series में है। अब ये दोनों फॉर्मूला जो मिले रिस्टोरिंग फोर्स के, first spring and second spring, दोनों फॉर्मूला में वाई वन वाई टू जो आपको दिख रहा है उसको लेफ्ट हैंड साइड लगा दो, तो आपको मिलेगा वाई वन का formula minus F upon K one, Y two का formula minus F upon K two. तो भाई ये दोनों वाई वन वाई टू, ये वाई वन क्या है, पहली स्प्रिंग की लेंथ जो बढ़ी वो, वाई टू क्या है, दूसरी स्प्रिंग की लेंथ बढ़ी वो, तो टोटल कितना इंक्रीज हुआ, टोटल इंक्रीज हुआ वाई जितना, तो y equals to Y one plus Y two. तो टोटल इंक्रीज इन स्प्रिंग, ये टोटल इतना इंक्रीज हुआ Y one plus Y two. तो बच्चों एक चीज आप मुझे बताओ, टोटल अगर इतना इंक्रीज होता है तो वाई वन की जगह पे तो मैं ये फॉर्मूला की वैल्यू रख दूँगा, वाई टू की जगह पे मैं ये फॉर्मूला की वैल्यू रख दूँगा, यहाँ पे वाई वन और वाई टू ये दोनों ही मैंने यहाँ पे लगा दिए, देखो। लेकिन ये वाई क्या है, याद रखना बच्चों, ये जो वाई है ना, ये वाई वो है ये दोनों स्प्रिंग की जगह पे अगर मैं एक ही ऐसी स्प्रिंग रख दूँ कि ये दोनों के बराबर हो, ये दोनों स्प्रिंग आपको दिख रही है, ये दोनों की जगह पे अगर मैं एक ही स्प्रिंग रख देता तो क्या होता, ये दोनों स्प्रिंग में जितना लेंथ में इंक्रीज होता वो अकेली एक में होता। मान लो पहली स्प्रिंग में पाँच सेंटीमीटर का इंक्रीज हुआ, दूसरी स्प्रिंग में दो सेंटीमीटर का इंक्रीज हुआ, तो फाइव प्लस टू सेवन होगा। तो ये दोनों की जगह पे उसको इक्वल इक्वेट करने वाली एक ही स्प्रिंग अगर रख दूँ तो उसकी लेंथ में सेवन का इंक्रीज होगा। तो ये फाइव प्लस टू ये हो जाएगा सेवन। तो ये वाई क्या है, रिजल्टेंट इंक्रीज। तो वाई की जगह पे मैं क्या लिखूँगा, लिखूँगा फोर्स अपॉन के इक्विवेलेंट। ये दोनों स्प्रिंग का इक्विवेलेंट के है। ये ये के क्या है, दोनों स्प्रिंग जो है ना के वन के टू, जिसका कांस्टेंट के वन के टू है, उसके बराबर इक्विवेलेंट के ये है। और ये क्या है, स्प्रिंग का रिस्टोरिंग फोर्स। तो ये वाई की जगह पे एफ बाई के, ये वाई की जगह पे एफ बाई के, ये वाई की जगह पे भी एफ बाई के, सभी जगह से minus F minus F minus F निकाल दोगे तो बच्चों आपको लास्ट में ये फॉर्मूला मिलेगा। ये होगा वन अपॉन के इक्विवेलेंट, जिसको सिंप्लीफाई करोगे ना, ये के इक्विवेलेंट को ऊपर ले जाओगे तो इसको सिंप्लीफाई करने पे, ये फॉर्मूला को सिंप्लीफाई करने पे आपको ये मिलता है। तो दोनों स्प्रिंग, दोनों स्प्रिंग का series कॉम्बिनेशन है, series कॉम्बिनेशन। तो इसका स्प्रिंग कांस्टेंट मान लो थ्री है, इसका स्प्रिंग कांस्टेंट मान लो सिक्स है, तो थ्री और सिक्स दोनों का रिजल्टेंट कितना होगा, अगर एग्जाम में पूछा है तो यहाँ पे three into six divide by three plus six, तो आपको दोनों स्प्रिंग का रिजल्टेंट के मिल जाएगा। तो दोनों स्प्रिंग का के इक्विवेलेंट इस तरह से मिलता है। फिर आगे के लेक्चर में मैंने जो आपको कल वीडियो भेजा था, आगे के लेक्चर में मैंने टाइम पीरियड टी का इक्वेशन भी बताया था। Time period T equals to two pi under root M upon K होता है। याद रखना, टाइम पीरियड का equation T equals to two pi under root M upon K. M क्या है, यहाँ पे जो नीचे ऑब्जेक्ट हैंग किया है ना, ये हैंग किया है उसका मास, ये एम ऊपर, और नीचे होता है इक्विवेलेंट के, दोनों का इक्विवेलेंट। तो ये के इक्विवेलेंट की वैल्यू मैं यहाँ पे रख दूँगा तो आपको टाइम पीरियड का ये इक्वेशन मिल जाएगा, ये मिल जाएगा टाइम पीरियड का इक्वेशन। तो ये कनेक्शन जो है वो है series कनेक्शन। याद रखना, दो स्प्रिंग का series कनेक्शन है। ओके, फिर यहाँ पे देखो ये दो स्प्रिंग का series कनेक्शन है और यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट आप ले लेना बच्चों। फिर मैं पैरेलल कनेक्शन पढ़ाने जा रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना।
ये है दो स्प्रिंग का series कनेक्शन। फिर मैं पैरेलल पढ़ाने जा रहा हूं, अभी मैं पैरेलल पढ़ाऊंगा। इसी तरह से दो स्प्रिंग को हम पैरेलल रखेंगे। दो स्प्रिंग जैसे यहां पे series में है, वैसे ही मैं दो स्प्रिंग को पैरेलल रखूंगा। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। ये है series combination of two springs. अब मैं पैरेलल की बात करने जा रहा हूं, parallel combination of two springs. अब क्या होगा बच्चों, देखो पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होगा, ये दीवार के साथ यहां पे दो स्प्रिंग हैंग कर दिए, इसका स्प्रिंग कांस्टेंट K1, इसका स्प्रिंग कांस्टेंट K2, दोनों स्प्रिंग अलग अलग है। अब नीचे एक ऑब्जेक्ट हैंग कर दिया है एम मास वाला, एम मास वाला ऑब्जेक्ट हैंग कर दिया तो इसका एम जी फोर्स, इसका वेट फोर्स नीचे की ओर लगेगा। तो इसमें क्या होगा बच्चों, इसका जो वेट फोर्स नीचे लग रहा है उसमें से कुछ ये उठाएगा, कुछ ये उठाएगा, तो इस पे रिस्टोरिंग फोर्स F1 लगेगा, कुछ ये उठा रहा है तो इस पे रिस्टोरिंग फोर्स F2 लगेगा। तो अब क्या होगा पता है बच्चों, अब यहां पे दोनों पे अलग अलग रिस्टोरिंग फोर्स लगेंगे, क्योंकि यहां पे अलग अलग स्प्रिंग है, ये सॉफ्ट है, ये थोड़ी हार्ड है, लेकिन दोनों ही उठा रही है ये ऑब्जेक्ट को, तो ये हार्ड स्प्रिंग ज्यादा उठा लेगी, सॉफ्ट स्प्रिंग थोड़ा कम उठा पाएगी, कोई बात नहीं, लेकिन इसका रिस्टोरिंग फोर्स F1 होगा, इसका रिस्टोरिंग फोर्स F2 होगा। तो ये दोनों अलग अलग स्प्रिंग है बच्चों। तो यहां पे होगा क्या, ऑब्जेक्ट तो मैंने एक ही लगाया है, एक ही ऑब्जेक्ट है, तो ये जितना नीचे जाएगा उतनी दोनों की लेंथ सेम बढ़ेगी। तो यहां पे क्या होगा बच्चों, लेंथ सेम होगी, फोर्स अलग अलग होंगे। यहां पे क्या था, लेंथ अलग अलग, वाई वन वाई टू अलग अलग था, फोर्स सेम थे। यहां पे वाई वन वाई टू अलग अलग था, फोर्स एफ सेम थे series में। यहां पे क्या होगा बच्चों, यहां पे दोनों की लेंथ सेम होगी लेकिन रिस्टोरिंग फोर्स अलग अलग होंगे। तो यहां पे एफ का इक्वेशन क्या होगा, F one equals to minus K one Y. ये एफ का इक्वेशन है, वाई देखो वाई लिखा है, वाई वन नहीं लिखा मैंने, ओनली वाई, क्योंकि दोनों की लेंथ सेम बड़ी है। फिर F two equals to minus K two Y, ये एफ टू लिखा है। अब दोनों स्प्रिंग है देखो, अब दोनों स्प्रिंग क्या कर रही है, ये ऑब्जेक्ट को हैंग करके रखा है। तो दोनों स्प्रिंग का रिजल्टेंट फोर्स बहुत ही सिंपल है बच्चों, दोनों स्प्रिंग जो फोर्स लगा रही है उसका resultant force F equals to F one plus F two होगा। ये दोनों स्प्रिंग का रिजल्टेंट फोर्स होगा। तो अगर ये एफ वन की वैल्यू ऊपर से माइनस के वन वाई यहां पे लिख देता हूं, एफ टू की वैल्यू माइनस के टू वाई यहां पे लिख देता हूं। अब ये एफ क्या है, ये एफ की जगह पे मैं लिखूंगा K equivalent Y minus K equivalent Y.
तो ये एफ जो है, मान लो ये दोनों स्प्रिंग की जगह पे, दोनों स्प्रिंग की जगह पे एक ही दोनों को इक्वेट करे, दोनों को इक्वेट करे ऐसी एक ही स्प्रिंग लगा दी मान लो, तो उसका एफ है ये। तो ये एफ जो है वो दोनों का इक्विवेलेंट है मान लो, तो ये F equals to minus K equivalent Y, तो Y Y Y minus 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 cut हो जाएगा। तो यहाँ पे के इक्विवेलेंट का फॉर्मूला होगा K equivalent equals to K one plus K two, K equivalent equals to K one plus K two. और यहाँ पे टाइम पीरियड का इक्वेशन जैसे मैंने आगे ही बताया, two pi under root M upon K होता है, एम अपॉन के, जिसमें के इक्विवेलेंट इसकी वैल्यू आप अगर यहाँ पे रख दोगे तो ये बन जाएगा टाइम पीरियड का इक्वेशन। ओके, तो दो पैरेलल होगी स्प्रिंग तो उसका spring constant, equivalent spring constant, अगर दो स्प्रिंग पैरेलल होगी तो उसका इक्विवेलेंट स्प्रिंग कांस्टेंट ये होगा, ये K equivalent equals to K one plus K two, दो पैरेलल हुई तो। और बच्चों अगर ऐसी फिगर आपको दे एग्जाम में तो ये भी पैरेलल ही है, ये और कुछ नहीं है। सेम यहाँ पे जो फॉर्मूला अप्लाई होगा वो ही फॉर्मूला बच्चों यहाँ पे अप्लाई होगा, याद रखना। ये भी पैरेलल है। आपके रूम में सीलिंग के साथ एक स्प्रिंग है और जमीन फ्लोर के साथ दूसरी स्प्रिंग है, दोनों के बीच में ऑब्जेक्ट को रखा है और ये ऑब्जेक्ट ऊपर नीचे ऊपर नीचे मान लो ऑसिलेशन कर रहा है, या तो ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे है बैलेंस कंडीशन में, जो भी है, तो ये दोनों ही स्प्रिंग, दोनों ही स्प्रिंग को इस तरह की फिगर मिलेगी तो आप पैरेलल ही एज्यूम करोगे, तो इसके लिए भी यही फॉर्मूला अप्लाई होगा। समझ में आ रहा है? इसके लिए भी यही formula K equivalent equals to K one plus K two यही अप्लाई होगा। तो जो जब दो स्प्रिंग पैरेलल होती है, जब दो स्प्रिंग पैरेलल होती है तब, तब यहाँ पे के इक्विवेलेंट का ये फॉर्मूला लगता है, और जब दो स्प्रिंग series में आती है तब, तब यहाँ पे ये फॉर्मूला अप्लाई होता है के इक्विवेलेंट का, यहाँ पे लिखा है देखो ये फॉर्मूला। तो यहाँ पे दोनों मैंने आपको बताया स्प्रिंग के बारे में। मान लो यहाँ पे आपको एक एग्जांपल दे दूँ बच्चों, आपको अगर यहाँ पे दिया हुआ इस तरह से कि मान लो दो स्प्रिंग है, ये एक स्प्रिंग इसका के जो है वो है यहाँ पे टू यूनिट इसका के, और एक दूसरी स्प्रिंग है उसका जो के है वो है फाइव यूनिट, दो के है यहाँ पे, और उसके नीचे एम मास, मास हैंग कर दिया है अभी टेन किलोग्राम का, टेन किलोग्राम का मास हैंग कर दिया है। ये के वन कांस्टेंट वाली स्प्रिंग, ये के टू कांस्टेंट वाली स्प्रिंग। अब दोनों को हम series में ज्वाइन करेंगे, series में ज्वाइन करेंगे, एक के नीचे दूसरी, के वन ये के टू। तो अगर हमने दोनों को series में ज्वाइन कर दिया तो ये दोनों का इक्विवेलेंट के series होगा तो इक्विवेलेंट के इस तरह से मिलेगा, ये इस तरह से। तो one upon two plus one upon five means K equivalent equals to two into five upon two plus five. तो यहाँ पे होगा टेन बाई सेवन, ये के इक्विवेलेंट हुआ बच्चों, के इक्विवेलेंट। तो ये दो स्प्रिंग series में होगी तो इस तरह से मिलेगा। अगर दो स्प्रिंग पैरेलल हुई, दो स्प्रिंग इस तरह से पैरेलल हुई और ऑब्जेक्ट हैंग किया है, तो इसका जो के इक्विवेलेंट होगा वो डायरेक्ट टोटल करना पड़ेगा। मींस यहाँ पे two plus five equals to seven. तो यहाँ पे इसका एक के होगा वो होगा सेवन यूनिट। इस यहाँ पे के का यूनिट होता है न्यूटन पर मीटर, आपको मालूम है के का यूनिट जो होता है वो न्यूटन पर मीटर होता है, लेकिन मैंने यहाँ पे एज अ यूनिट लिखा हुआ है। तो ये हुआ पैरेलल का के सेवन, ये हुआ series का के टेन बाई सेवन। तो आप देख सकते हो बच्चों, जब हम पैरेलल करते हैं तो हमारा के बढ़ जाता है, जब हम series में करते हैं तो हमारा के थोड़ा कम मिलता है, क्योंकि इसका के इक्विवेलेंट है ना, इसका के इक्विवेलेंट ये टू और फाइव से भी छोटा होगा। आप ट्राई करके देख लेना, टेन बाई सेवन का जो आंसर मिलेगा, टेन बाई सेवन का आंसर वो टू और फाइव से भी छोटा होगा। तो अगर आप series में लगाते हो दो स्प्रिंग तो उसका जो के इक्विवेलेंट मिलता है वो ये टू और फाइव, टू से भी छोटी वैल्यू होगी, फाइव से भी छोटी वैल्यू होगी टेन बाई सेवन की। लेकिन अगर दो स्प्रिंग को आप इस तरह से पैरेलल लगाते हो तो उसका जो के इक्विवेलेंट मिलेगा सेवन, वो टू और फाइव दोनों से बड़ा होगा, उसका आंसर टू से भी बड़ा, फाइव से भी बड़ा होगा। तो आपके पास अगर छोटी-छोटी स्प्रिंग है जिसके कांस्टेंट कम है और आपको एक उसका अच्छा रिजल्ट चाहिए तो आप सभी स्प्रिंग को क्या करोगे, पैरेलल ज्वाइन करोगे, पैरेलल इस तरह से। यहाँ पे एक स्प्रिंग दूसरी स्प्रिंग पैरेलल ज्वाइन करोगे तो आपको रिजल्टेंट के जो है वो ज्यादा मिलेगा। तो अगर रिजल्टेंट के ज्यादा चाहिए तो स्प्रिंग का पैरेलल कनेक्शन होगा, और रिजल्टेंट अगर कम चाहिए तो स्प्रिंग का series में होगा। तो ये series और पैरेलल स्प्रिंग के कनेक्शन के बारे में मैंने आपको बताया।